बहुत बहुत स्वागत है आपका winners education points चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे साइंस की कॉपी के बारे में। आज के इस वीडियो में हम साइंस के थ्री मार्कर्स पढ़ेंगे। साइंस के थ्री मार्कर्स दोस्तों, साइंस में अक्सर स्टूडेंट्स के नंबर कटते हैं और साइंस बहुत ही टिपिकल जो है पेपर है, तो उसमें हम देखते हैं कि कैसे आप अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं और साइंस लिखते लिखते कौन कौन सी गलतियाँ होती हैं। तो सबसे पहले है दोस्तों, मिश्रण एवं यौगिक में अंतर लिखिए। मिश्रण एवं यौगिक में क्या अंतर लिखना है? सबसे पहले दोस्तों, मिश्रण जो है दो या दो से अधिक तत्वों के किसी भी अनुपात में मिलाने पर जो जो हमें प्राप्त होता है वह मिश्रण कहलाता है, तथा यौगिक जो है वह दो या दो से अधिक तत्वों को निश्चित अनुपात में मिलाने पर जो अवयव प्राप्त होता है उसे यौगिक कहते हैं। इधर मिश्रण के इन्होंने उदाहरण लिख दिए हैं। उदाहरण मिश्रण है इधर दोस्तों उन्होंने जल में शक्कर का लिखा है, लेकिन मिश्रण का आप उदाहरण लिख सकते हैं, जैसे वायुमंडल लिख सकते हैं। वायुमंडल एक जो है मिश्रण का उदाहरण है। इसके अलावा दोस्तों आप वायु लिख सकते हैं, हवा लिख सकते हैं इत्यादि। यौगिक में आ जाएगा दोस्तों जल। जल में जो है एच और ओ की मात्रा निश्चित अनुपात में होती है, तो एच टू ओ ये हो जाएगा जल। फिर नेक्स्ट है दोस्तों, परमाणु एवं अणु में अंतर लिखिए। परमाणु एवं अणु में अंतर लिखिए। तो परमाणु और अणु में दोस्तों, जैसे अक्सर दोस्तों इन इस इसमें इन्होंने ये गलती की है, अणु पहले लिख दिया है, परमाणु बाद में लिखा है, जबकि यहाँ प्रश्न में जो पहले पूछा जाए उसी को आप लिखिए। जैसे प्रश्न में यहाँ पहले परमाणु लिखा गया है तो आप यहाँ पहले परमाणु ही लिखिए और यहाँ पर अणु लिखिए। तो परमाणु क्या है? परमाणु दोस्तों पदार्थ का सूक्ष्म कण है, यह भी पदार्थ का सूक्ष्मतम कण है। जो है अणु विभिन्न परमाणुओं से मिलकर बनता है, जबकि परमाणु इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है। अणु में क्या लिखेंगे? अणु में लिखेंगे रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है, जबकि परमाणु रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। इसमें इन्होंने इनको दो ढाई नंबर मिले हैं, जबकि जो ये पहला अंतर है सूक्ष्म कण और सूक्ष्मतम कण, इसके अलावा कोई और अंतर भी लिखा जा सकता था, जिससे इनको तीन में से तीन नंबर ही मिलते। नेक्स्ट है प्रत्यास्थता। प्रत्यास्थता दोस्तों किसी पदार्थ का वह गुण है जो स्वयं पर लगाए जाने वाले बाह्य बल का विरोध करता है तथा बल के हटाए जाने पर अपनी अपनी पूर्व स्थिति में वापस आ जाता है। तो ये प्रत्यास्थता पदार्थ का वह गुण है, जब यह किसी पदार्थ पर लगाया जाता है तो यह बाह्य बल का विरोध करता है तथा जब वह बल हटा लिया जाता है तो वह पदार्थ अपनी पूर्व अवस्था में वापस आ जाता है। उदाहरण स्प्रिंग है, रबड़ है। जैसे जब हम दोस्तों रबड़ को खींचते हैं रबड़ को खींचते हैं तो मान लीजिए वह ऐसी स्थिति में आ जाता है, लेकिन जैसे ही हम रबड़ को छोड़ देते हैं तो वापस अपनी पुरानी अवस्था में लौट जाता है। तो यह गुण प्रत्यास्थता कहलाता है। फिर यहाँ है दोस्तों क्रांतिक वेग। क्रांतिक वेग का इनसे डेफिनेशन नहीं बनी है।
नेक्स्ट है श्यानता। श्यानता क्या है दोस्तों? श्यानता केवल द्रव व तरल का, द्रव या तरल का गुण है। किसी तरल की विभिन्न परतों में संकुचन का गुण को श्यानता कहते हैं। दोस्तों श्यानता का शाब्दिक अर्थ गाढ़ापन भी होता है। श्यानता का उदाहरण भी इनको यहाँ पर लिखना चाहिए, जैसे चाशनी लिख सकते हैं। चाशनी जो है, चाशनी में श्यानता का गुण रहता है, इसलिए इनको सिर्फ परिभाषा लिखने पर 1.5 मार्क्स मिले हैं। तो आप पूरा इन पूरी इन लाइनों को यूटिलाइज करिए और साइंस के पेपर में टिप्पणी कहीं से भी पूछी जा सकती है, इसलिए आपको इनकी विशिष्ट तैयारी करनी होगी। दोस्तों इस वीडियो की फ्री पीडीएफ आपको निःशुल्क टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। निःशुल्क टेलीग्राम चैनल को से जुड़ने के लिए हमारे Winners Education Point को आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, इसी नाम से है और सेम लोगो भी लगा हुआ है। फिर है दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कैंडेला। तो कैंडेला क्या है? कैंडेला दोस्तों ज्योति तीव्रता का मात्रक है। यहाँ पर एक नंबर मिल गया है। चूंकि अब कैंडेला पूछा है तो यहाँ पर इसका कैंडेला का आप उपयोग भी लिखिए। कैंडेला का कैंडेला का अगर कोई जैसे आपको विमीय सूत्र पता हो तो वो लिख सकते हैं। कैंडेला का अन्य कोई आपको दो से तीन तथ्य पता हो तो आपको जरूर लिखने चाहिए, लेकिन अगर नहीं भी पता है तो जैसे इन्होंने एक तथ्य लिख दिया है तो इनको यहाँ पर एक नंबर मिल गए हैं। तो क्वेश्चंस को खाली ना छोड़ें, अगर आपको थोड़ा भी आता है तो निश्चित तौर पर लिखें। फिर है दोस्तों अपकेंद्रीय बल। अपकेंद्रीय बल क्या है? अपकेंद्रीय बल यह छद्म या आभासी बल है। वृत्ताकार मार्ग में किसी पिंड पर केंद्र की ओर लगने वाला बल है अपकेंद्रीय बल। दोस्तों मुझे लग रहा है कि उन्होंने यह परिभाषा गलत लिखी है। वृत्ताकार मार्ग में किसी पिंड से केंद्र की ओर लगने वाला बल, यह शायद उन्होंने अभिकेंद्रीय बल की परिभाषा लिख दी है, जबकि पूछा गया है अपकेंद्रीय बल। तो आप लोग एक बार जब भी इनको पढ़ें तो इनमें सावधानी से आप लोग अध्ययन किया कीजिए, अपकेंद्रीय और अभिकेंद्रीय में। इसका उदाहरण है दोस्तों वॉशिंग मशीन। नेक्स्ट है अवतल दर्पण। अवतल दर्पण क्या है? अवतल दर्पण एक अभिसारी दर्पण है, अभिसारी दर्पण है। और इन्होंने इसका चित्र बना दिया है। चित्र आपको बनाना है, जैसे इतनी छोटी जगह में भी बना बना अगर आप बना सके तो आपको बनाना चाहिए। और अवतल दर्पण के उदाहरण क्या है दोस्तों? इसमें आपको अवतल दर्पण की विशेषताएं भी लिखनी है। अवतल दर्पण कैसा होता है, अवतल दर्पण किनारों पर कैसा होता है, बीच में कैसा होता है, उत्तल दर्पण कैसा होता है, इनकी सटीक परिभाषा जब तक आप नहीं लिखेंगे तब तक आपको नंबर नहीं मिलेंगे। इसमें इसकी परिभाषा नहीं लिखी है, अगर मैं होती तो इनको एक ही नंबर देती इस पर। और अवतल दर्पण के उदाहरण है इसमें दाढ़ी बढ़ाने तथा दंत चिकित्सक द्वारा प्रयुक्त दर्पण अवतल दर्पण कहलाता है। फिर है दोस्तों पेशी ऊतक। जो Winners Education Point के साइंस के नोट्स हैं उसमें सारे ऊतकों के बारे में बताया गया है। जंतु ऊतक, पेशी ऊतक, टेंडन, लिगामेंट, इन सभी की तीन नंबर में शॉर्ट शॉर्ट परिभाषाएं दी गई हैं। आपको कहीं भी अतिरिक्त पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ टू दी पॉइंट आप वही पढ़ते रहें। तो पेशी ऊतक जो है इसकी परिभाषा इन पर नहीं बनी है। फिर है एंजियोप्लास्टी। एंजियोप्लास्टी क्या है? एंजियोप्लास्टी हृदय की सुरक्षा हेतु चिकित्सा उपागम। दोस्तों साइंस के पेपर हमेशा ऐसे ही आते हैं, साइंस के पेपर में कुछ भी आ सकता है, तो आपको इसी प्रकार से लिखना है। अब आप अब आपका ये फ़र्ज़ है कि आप इंटरनेट पर सर्च कर लीजिए एंजियोप्लास्टी क्या है और उसको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। अब मेंस के लिए अभी काफ़ी कम ही समय बचा है, तो आपको विशिष्ट तैयारी करनी चाहिए। फिर है दोस्तों R H factor. R H factor सर्वप्रथम रीसस बंदर में पाया जाने वाला एक एंटीबॉडी है। आपको इसमें सबसे पहले क्या लिखना चाहिए, आर एच फैक्टर की खोज कब की, आर एच फैक्टर की परिभाषा लिखिए और आर एच फैक्टर कब, कब इसके घातक परिणाम क्या हैं और आर एच फैक्टर की जो खोज की किन वैज्ञानिकों ने की, कब की और इसके नुकसान क्या हैं। जब आप इस प्रकार से संपूर्ण उत्तर लिखेंगे तभी आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। मात्र यह लिखने से काम नहीं चलेगा कि रीसस बंदर में सबसे पहले पाया जाने वाले ये एंटीबॉडी था। तो इसमें इनको सिर्फ डेढ़ ही नंबर मिले हैं और इनको बल्कि एक ही नंबर मिलना चाहिए था। फिर है राइबोसोम। राइबोसोम क्या है? राइबोसोम यह कोशिका का महत्वपूर्ण कोशिकांग है। यह प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक है। अंतःप्रद्रव्यी जालिका के ऊपर स्थित रहते हैं राइबोसोम। इनका उपनाम जो है वह कोशिका का प्रोटीन गृह है। तो यह जो है प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक होते हैं। इनका उपनाम कोशिका का प्रोटीन ग्रह है। अगर आपको यह याद हो कि इनकी खोज किस, राइबोसोम की खोज किसने की, तो आप वह भी लिख सकते हैं। तो और चाहें तो आप छोटी सी कोशिका में चित्र बनाकर राइबोसोम का प्रतीक भी दर्शा सकते हैं। अब दोस्तों ये आपके ऊपर निर्भर है कि आपके पास कितना टाइम है, कितने टाइम ड्यूरेशन में आप लिख पा रहे हैं। और लिखने के साथ साथ यह भी ज़रूरी है कि आप कैसे उसको मैनेज कर सकते हैं जल्दी जल्दी अपनी आंसर राइटिंग को, और साथ ही साथ टू द पॉइंट आपको बात भी लिखनी है। फिर है दोस्तों अग्नाशय ग्रंथि। तो अग्नाशय ग्रंथि क्या है? अग्नाशय ग्रंथि दोस्तों यह इन्होंने गलत फैक्ट डाल दिया है, सब सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। इसमें आप अग्नाशयी ग्रंथि में सबसे पहले आपको ये लिखना चाहिए कि ये अंतःस्रावी है कि बहिःस्रावी ग्रंथि है। फिर अग्नाशयी ग्रंथि के कार्य क्या है? अग्नाशयी ग्रंथि में उन्होंने लिखा है कि बीटा सेल से इंसुलिन का उत्पादन होता है। अग्नाशयी ग्रंथि में आप छोटा सा चित्र भी बना सकते हैं और इससे निकलने वाले हार्मोन्स का भी आप वर्णन कर सकते हैं, तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। फिर है मैथिल अल्कोहल। मैथिल अल्कोहल का सबसे पहले आपको फॉर्मूला लिखना है। मैथिल अल्कोहल का फॉर्मूला होता है सी एच थ्री ओ एच और मैथिल अल्कोहल की आपको ये सूत्र लिखकर फिर इसका आप उपयोग लिख सकते हैं, फॉर्मूला लिख सकते हैं और इस इसका जो है इसका चित्र भी बना सकते हैं, इसकी आप रासायनिक संक्रिया लिख सकते हैं। फिर है नेक्स्ट एक मैथ्स का क्वेश्चन भी पूछा है कि एक ही कार्य क्षमता बी से दुगनी है, बी अकेला एक कार्य को बारह दिन में समाप्त करता है, दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो इसमें इनने जो है दो दिन लिखा है, ये आंसर गलत है। जिनकी मैथ्स अच्छी होगी वो तो इसको कर सकते हैं, लेकिन अगर जिनकी मैथ्स अच्छी नहीं है तो आप परेशान मत होइए। आप ये मानकर चलिए कि आप तीन नंबर गवा सकते हैं अपने बाकी के पेपर को हल करने के लिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने आपसे चर्चा की है थ्री मार्कर्स के क्वेश्चन की। अगर आपका इसी तरीके से हमें प्यार, सहयोग और सपोर्ट मिला तो हम आपको साइंस के भी महत्वपूर्ण छः नंबर के और पंद्रह नंबर के प्रश्नों की सीरीज भी लाएंगे। और साथ साथ अगर आप निबंध, एक स्टूडेंट्स जिन्होंने winners education point की टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी तो बहुत अच्छा निबंध लिखा था, अगर आप चाहते हैं निबंध की सीरीज देखना तो प्लीज़ कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए, तो हम आपके लिए कमेंट जो है निबंध भी उपलब्ध कराएंगे। और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। और नए लोग जो हैं वह अधिक से अधिक लोगों को इस वीडियो तक ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स मुख्य परीक्षा की तैयारी कर सकें। Thank you for watching friends.